आज हमारे समाज में बटवारा एक ऐसी समस्या बनती जा रही है जिसको लेकर के लगवग हर एक घर में कोई न कोई समस्या जरूर खड़ी हो जाती है आपकी पुस्तैनी जमीन है और आप कई भाई हैं उसका बटवारा नहीं हो पा रहा है परिवार में आए दिन बिवाद होते हैं आए दिन जगड़े होते हैं और उस बात को लेकर के बहुत अनमन बनी रहती है तो बुद्धिमान ब्यक्ति को यहीं चाहिए कि वह आपसी बटवारा करके और अपने अपने हिस्से को लेकर अपनी सपून की जिन्दिकी जिली है इस परिश्थिती में आप क्या पने गई पतवारी को लेकर के आज पूरे भारत में जो इस्तिती बनी हुई वह काफी जटिल प्रक्रीया बनी हुई है क्या अगर मुझे हमारे हमारा हिस्सा नहीं दिया जा रहा है या हमें परिशान किया जा रहा है तो क्या हमें करना चाहिए कोल्ट में जाना चाहिए कोल्ट में जाने के बाद हम अगर जाते हैं बेसक आपका पटवारा कोल्ट से होगा लेकिन इसमें कित्रा समय लगेगा इस बात की गारंटी होई नहीं दे सकता वाज़ा बहुत साफ है क्योंकि कोल्ट की एक प्रकरिया होती है कोल्ट प्रोसीजिंग जो होती है उसका एक अपना अलग सिस्टम होते हैं वो तमाम एविडेंस होते हैं उनके आधार पर कोल्ट अपना निर्णय देती है बेसक कोल्ट जो अपना निर्णय देती है वह एक ब पाएंगे इस वीडियो में मैं इसी बात पर चर्चा करूंगा और आपको बताऊंगा वो रास्ते बताऊंगा उनके वज़ा क्या है और कारण क्या है यह सारी बात में आपको बताऊंगा मैं आपको इसमें बताऊंगा जो इंडियन एक्ट बताऊंगा उसके अलावा भी कुछ ऐसे तरीके हैं जिन्हें आपको जानना चाहिए यदि आप अपने परिवार से परिशान है आप अपने फैमिली परिशान है कुछ ब्यक्ति ऐसे हैं जो बटवारा तो चाहते हैं लेकिन कुछ ऐसे ब्यक्ति हैं जो बटवारा नहीं चाहते हैं क्योंकि कहीं न कहीं उनकी नियत सही नहीं है कहीं न कहीं उनकी नियत में फ्रूट है तो हमें क्या करना चाहिए सबसे पहला काम तो आपको ये करना चाह कि हमारे परिबार में कुछ न कुछ विवाद हो रहा है और विवाद करने से कोई फाइदा नहीं हम अपनी स्वेक्षा से ही अलग हो जाते हैं और जो भी हमारे हिस्ति की जमीन बनती है मकान बनता है उसे हम बराबरा बरबर माट लेते हैं यह बात आप करेंगे बेसक आप ज समर्थन नहीं करेगा दूसरा दूसरा कंडिसनिन आता है कि अगर किसी ब्यक्ति के मन में बईमानी आगे जैसे मान लीजेए आप चार भाई है और 4 भाई भाई बतवरा करना चाहते हैं और चौथा भाई बतवरा नहीं देना चाहता वो तमाम बातें करता है जब तक पिता चाइज नहीं है उनके नजर में क्योंकि उनके मन में बयिन के नियत सक्राइन कई कहिं है हो जाती हैंर उसके बाद भी नहीं मानते हैं और notice एक लिखे अन्हादार कहसे हैं कि कई बार लोग किए हम रोड़ कामी नहीं कि बटवार हमारे यहां हुशा लियुए क्या आपको इस मामले आपके संघ्यान में था तो बहुत से यह सातिव्टा से कहते नहीं सर हमें नहीं तो पता यह नहीं हमें तो आज पता चल आ है इंसब चीजों से प्चने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना एक लिगल नोटीस बना करके आप सब को उनके address पे अगर वो है वहाँ पे तो by post भीचिए ताकि उनके receiving हो जाए वह दिखिए एक evidence का काम करेगा मैं मानता हूँ कि इतना करने से बटवारा तो नहीं हो पाएगा लेकिन यह लिखेद सुचना कल को इंकार नहीं कर पाएंगे कि हां बटवारे वाली बात चल रहे थी और उसमें जो ground आपको बनाना है उसमें पहला ground कि हमारे परिबार में आय दिन जगड़े हो रहे हमारे कोई दिल्ली में रह रहा है कोई मदरास रह रह रहा है कोई कलकता रह रहा है तो बहुत जो बाहर रह रह रहा है उसे तो कोई परिशानी नहीं क्योंकि वह अपना नौकरी कर रहा है और अराम से रह रहा है लेकिन जो घर में रह रहे हैं उनमें कही न कहीं लेकर कि किसी बा बने चाहता है और हरा आदमी है हरा आदमी का अपनी लाइफीश्य लिए अपना जीना चाहता है और कोई इस् में दखला अंदाद यह इना जंग कोई अगर Sustainee कर रहे हैं तो से भटवारत उसी धीन हो गया जिस दीन आपका जीन जब परिबार का खाना एक में जिसो दिन बंद हो जाए, आप समझ लेना कि उसके बाद आपको बिलंब नहीं करना चाहिए, आपको जरा भी देर नहीं करने चाहिए, उस्ताइनी जमीन हो या जो भी जमीन है उसे बटवारा करके सुख सांती से रहना चाहिए, बट कोई ये क बता हो, जरा मार पिट करोगे, दो पक्ष हैं, दो पक्ष हैं, दोनों क्या हैं, आपस में भाई हैं, मार पिट करोगे, भाई भी मार पिट करेगा, बहने भी मार पिट करेंगे, और ये सारे लों मार पिट करेंगे, परिशानी क्या होगी, जब मार पिट करेंगे, तो आप पर 307 का मुकदमा कायम हो जाएगा एक क्रिमिनल एक्ट के अंतरगत आप जेल चले जाएंगे अब बटवारा हुआ ने लेकिन परिशानी आपकी बढ़ जाएगे तो मैं आपको यह सला दूँगा कि कभी भी आप मार्पीट न करें कभी आप जगड़ा न करें आपस में दूसरी बार ये भी उनसे कहिए कि देखिए मैं बहुत परिशान हूं और घर में विवाद हो रहा है हम मार जगड़ा नहीं कर पाएंगे रोज हमें परिशानिया हो रही है इसलिए बटवारा बहुत जरूरी होता है और कोल्ट भी इसका समर्दन करती है कोल्ट भी कहेगी कि आपस सी तालमेल नहीं है आपस में आपकी नहीं बन रही है तो अलग हो जाओ क्या परिशानी है अगर आपकी बात कोई नहीं मान रहा है तो आपके जो भी बड़े बुजर्ग है उनको एक पंचायद बुलाइए और उन पंचायद पर बात को रखिए और उन पांच लो के साथ-साथ evidence की जो मैं बात करूँ वो उस notice को जरूर आप रखे रहें ताकि कभी भविस्वमी ये बात आए कि हाँ मुझे जानकारी नहीं थी ताकि फिर procedure प्रोसेजिन यो है लंबा होगा और मामला बहुत खिषता हुए जाएगा तो क्या होता है परिशानी होती है तो आपको कहना अगर तीन आत्मी की सामती होती है अगर इशि कर था है लपागय कर सा यतोग पर लए जाता है यह जाता है वह वजह कि जो कि वह बटवारा नहीं चाहता उसे मालूम है कि इसमें छे महीने भी लग सकते हैं अगर अच्छे रहे तो छे महीने के अंदर बटवारा हो जाएगा अगर ग्राउंड में कहीं न कहीं कोई दिक्कत आ रही है कोई लीगल एक्टिविटीच फस रही है तो वह सालों चला ज जेजने हमें कोई नने वी काम करना यह दिक्कुर भी सब्सक्राइब आघ कि लड़ोес अगर जो बटवारे में आ परिशानिये करें अब मैं आपको बता दूरियू लास्ट में सबसे ज्यादा उसको परिशानी होने है क्योंकि देखिए उसका आप से संबंद खराब हो जाएगा कोई भी बैक्ति उस पर भरोशा नहीं करेगा और पुरी लाइब में एक कड़वाहट बनी रही तो डियर स्टुडेंट्स और माइडियर फ्रेंड्स कड़वाहट लेने की क्या जरूरत है जब लास्ट में आप बहुत जरूरी हो जाता है कि बटवारा आपकी इस जमीन में कर सकती है अगर पुस्ताइनी जमीन है जिसे आपके बाप दादा से मिला हुआ है आपके पिता जी को मिला हुआ है उन्होंने खरीदा नहीं है उसमें आपका हिस्सा बनता है लेकिन अगर आपके पिता जी ने जमीन खरीदी हुई है, उनकी खुद की जमीन है, खुद की बनाई हुई समपत्य है, उसमें आप बटवारा नहीं कर सकते और नहीं ले सकते, और उसमें उस ब्यक्ति को, यानि उस मालिकान हग को या अधिकार होता है, कि वो आपको बेदखल भी कर दे, लेकिन पुस्तैनी ज बैट कर, प्यार मोहबत से अगर बात हो जाती है, तो मिश्ची तुरुप से ये बटवारा आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा, और पांच मिनट में हो जाएगा, प्यार बना रहेगा, लंबे समय तक परिवार में आप से संगठन बना रहेगा, और सब लोग खुशिय के साथ अपना जीवन पे दित करेंगे, दूसरा तरीका, अगर पहला तरीका फेल होगा, तो आप पंचायत की बात कर लिए, पंचायत से भी बात नहीं बनती है, तो फिर लास्ट में फाइली मजबुरो करके आपको बटवारा दाखिल करने में एक बात और भी ध्यान दिय जाता है, कि अगर जिस ब्यक्ति के द्वारा अणंगा लगाए जाता है, उसमें हर्जे और खर्चे का दावा भी होता है, अगर जितने भी बात आए, सपोज करिए कि तीन भाई तयार है, और तीन एक भाई तयार नहीं हो रहा है, जो परिशान कर रहा है, तो जो भी आपको देना पड़ेगा उस खर्चे का भी बहन आपको करना पड़ेगा तो फाइनली लास्ट में जाकर के जो परिशान करता है जो अणंगा डलता है उसे समझ जाती है बिल्कुल समझ जाती है आप कितना भी छुपाएंगे वह समझ जाएगी कि आपकी मनसा क्या है आपकी नियत क्या है अरे जब आपकी जमीन है आपके पिता जी की जमीन है पुस्ताइन आपको भी बाप दादाओं से मिली है तो आप अपने बच्चों को देने से दिक्कत क्या आप उसको देदीजे आप क्यों परिशन करना चाहते हैं यह तो अलग कहानी है कि भई जब तक हम जिंदा रहेंगे नहीं बाटेंगे अरे जिंदा रहे तो जमीन तो आप नहीं बाट रहे हो लेकिन चूला अलग-अलग हो गया तो जगड़ी को खतम करने के लिए गर चूला की मामले को पुल जाना होता है जबकि ऐसा राइट नहीं है बहुत से ऐसे कानून है लौ है जो आपके आधिकारों की सुरच्चा करता है तो बहुत से लोग है आजकल तो बहुत से लड़कियां जिनकी साधियां 20 साल पचिस साल हो गए वह भी आगे करती है कि नहीं नहीं आप अच्छे से रहें, कोई दिक्कत नहों, कोई बीबात नहों, तो निश्चित रूप से आपको आपस में बैठ करके इस बात को सुन जा लेना चाहिए, क्योंकि cold कचारी का जो मामला होता है, वो काफी लंबा जाता है, खर्चीला भी होता है, और काफी painful भी होता है. विसी वाल दे बेश्ट, थैंक यू फर वाचिंग, थैंक यू फर लाग,